तो गाइस आप देख सकते हो सुबह सुबह आज ये चौप ने क्या कर दिया है। मेरा पूरा का पूरा पार्किंग वाला एरिया खराब कर दिया है भाई, कितना ज़्यादा गंदा हो रखा है। और अब मैंने उस चौप को पाला है तो साफ़ तो मुझे ही करना पड़ेगा। तो ये सारा का सारा जो गंद मचाया है चौप ने, वो सारा का सारा इस डस्टबिन में डालना पड़ेगा। अबे इतना ज़्यादा कौन हकता है? इतना तो मैं उसको खाना भी नहीं देता जितना इसने यहाँ पर हक दिया है। लगता है अब ये पूरा का पूरा मुझे ही साफ़ करना पड़ेगा। बहुत ही ज़्यादा गंदी बदबू आ रही है। मुझे तो लग रहा है मैं इसको कहीं सूंघ के बेहोश ना हो जाऊँ। रुक जाओ यार, कुछ मास्क वास्क पहनना पड़ेगा, वरना पक्का बेहोश हो जाऊँगा। ऐसे मैं इसको साफ़ नहीं कर सकता। अबे चौप, थोड़ा कम खाना खाएगा इधर भी इसने हक रखा है। चलो यार, जल्दी से मास्क पहन के आते हैं। तो गाइस यार, अभी आप देख सकते हो मैंने पहन लिया ये ऑक्सीजन मास्क, क्योंकि यार वहाँ की जो बदबू है उसमें ना ऑक्सीजन आती है ना कार्बन डाइऑक्साइड, कुछ भी नहीं आता, पर बहुत ही ज़्यादा तेज बदबू होती है। तो इससे मैं बच जाऊँगा। चलो फटाफट से सबका सब साफ़ करते हैं ताकि हमारा पार्किंग एरिया बिल्कुल सही हो जाए। और अभी अभी मैंने इसके ऊपर पैर रख दिया, छी, मेरा जूता भी साफ़ करना पड़ेगा मुझे, जल्दी जल्दी साफ़ करते हैं इसको। तो गाइस यार आप देख सकते हो मैंने पूरा का पूरा साफ़ कर दिया है और ये पूरा का पूरा कचरे का डब्बा बढ़ चुका है और इस मास्क के अंदर भी बदबू आ रही है। ये सही में बहुत ही ज़्यादा गंदी है। चलो थोड़ा सांस ले लेते हैं, इधर कम से कम सांस तो आ रही है, उधर तो मुझे सांस भी नहीं आ रही थी ढंग से। आखिरकार मैंने इसको तो साफ़ कर दिया और मेरा घर वापस से चमक चुका है। बस इस डस्टबिन को यहाँ से फेंकना कहीं पे, ये मेरे घर के आसपास भी रहेगा तो घर में बदबू आती रहेगी।
और और जल्दी ले, पकड़ इसको, पकड़।
अरे बॉस इसको पकड़ने क्या?
हाँ इसको ही पकड़ना है।
अरे अरे क्या कर रहे हो, मेरे ऊपर गाड़ी क्यों चढ़ा रहे हो?
ए, जल्दी पकड़ इसको। अबे लड़के रुक जा।
अरे अरे क्या हो गया, मैंने क्या कर दिया?
ए जल्दी से गेट खोल, इसको अंदर डालो।
अरे क्यों, मैंने क्या किया पर?
कोई सवाल जवाब नहीं, वरना गोलियों से भून दूँगा।
अरे मेरी गाड़ी पे गोलियाँ क्यों मार रहे हो?
बॉस गेट खुल चुका है।
जल्दी से इसको अंदर डाल। हा, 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 आखिरकार इस काले लड़के को पकड़ लिया।
अरे पर मुझे लेके कहाँ जा रहे हो?
चुपचाप बैठ, अब तुझे हमारे बॉस ही देखेंगे। चलो इसको लेके चलते हैं। जब बॉस को पता चलेगा मैंने इस काले लड़के को पकड़ लिया है तो मुझे बहुत शाबाशी मिलेगी। ए लड़के, हिलने की बिल्कुल कोशिश मत करना, वरना मैं तुझे गोली मार दूँगा।
अरे पर मुझे लेके कहाँ जा रहे हो, मैंने क्या किया है, कोई तो बताओ मुझे कहाँ लेके जा रहे हो?
चुपचाप बैठ। ए भिड़ू लोग, मैंने तुमको बोला था एक जने को लाने के लिए, तुमने दो दो जने ला दिए।
अरे बॉस वो दोनों को अलग अलग जगह से एक ही टाइम पर उठा लिया, इसलिए दो दो जने आ गए।
चलो कोई बात नहीं।
अरे हमें क्यों यहाँ पर लेके आए हो? हाँ हमें यहाँ पर क्यों लेके आए हो?
तो बड़े लोग मेरी बात सुनो, मैंने तुम्हें यहाँ पर इसलिए बुलाया क्योंकि मेरा एक काम है। अगर वो तुम मेरा काम करते हो तो मैं तुम्हें दस बिलियन डॉलर्स दूँगा।
क्या दस बिलियन डॉलर्स?
हाँ दस बिलियन डॉलर्स। वो काम तुम दोनों में से कौन करेगा?
मैं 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 करूँगा।
नहीं नहीं मैं करूँगा मैं करूँगा।
नहीं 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 मैं करूँगा। अच्छा पहले काम तो बताओ करना क्या है?
मैं ऐसे तुमको वो काम नहीं बता सकता। मैं तुम दोनों में से किसी एक को ही काम बता सकता हूँ। इसका मतलब तुम दोनों में से किसी एक को मारना पड़ेगा। ए बड़े लोग, एक को टपका डालो।
ओके बॉस। अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो किसको मारो किसको मारो ये काले लड़के को।
नहीं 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 मुझे मत मारना मुझे मत मारना। अरे मैं बहुत ही काम का हूँ आप जो काम बोलोगे मैं वो कर सकता हूँ।
अरे तो मैं भी कोई भी काम कर सकता हूँ। इसको मार दो इसको मार दो।
नहीं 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 मुझे मत मारना।
अरे भिड़ू लोग, मुझे सिर्फ़ एक ही बंदा चाहिए और मेरा जो सीक्रेट काम है मैं सिर्फ़ एक ही बंदे को बताऊँगा, इसलिए दूसरे बंदे को तो मरना ही होगा, फिर चाहे कैसे भी मरो।
अरे मैं बोल रहा हूँ इसको मार दो इसके सर पे तो बाल भी नहीं है ये तो टकला है।
नहीं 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 इसे मारो ये तो पूरा का पूरा काला है।
अच्छा भिड़ू लोग, रुको रुको रुको, मुझे पता है हमको कैसे डिसाइड करना है कौन ये मेरा काम करेगा। मैं तुम दोनों के बीच में एक चैलेंज कराऊँगा, उस चैलेंज में जो भी जीतेगा वो मेरा काम करेगा और वो जीत सकता है दस बिलियन डॉलर्स। क्या तुम तैयार हो?
क्या चैलेंज? कौन सा चैलेंज होने वाला है?
ये चैलेंज बहुत ही खतरनाक होने वाला है, इससे पता चल जाएगा कौन काम कर सकता है कि नहीं। तुम दोनों को गाड़ी तो चलाना आती है ना?
हाँ गाड़ी तो चलाना आती है।
मुझे भी आती है।
तो चलो फिर तुमको लेकर चलते हैं चैलेंज पर। ए भिड़ू लोग, तुम सबका स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। ये चैलेंज तुम दोनों के बीच में होने वाला है और इसमें जो भी जीतेगा वो जीत सकता है दस बिलियन डॉलर्स। बस मेरा एक काम करना पड़ेगा और जो हारेगा उसको सीधा सर के बीचों बीच गोली पड़ेगी। चलो मैं बताता हूँ तुमको करना क्या है। यहाँ से अपनी गाड़ी को लेके जाना है, इस पूरे रैंप को कंप्लीट करना होगा। तुमको ये सारे के सारे ऑब्स्टिकल्स के बीच में से जाना पड़ेगा। यहाँ पर है बहुत ही खतरनाक खतरनाक फैंस, फिर ये खतरनाक रोटेटिंग प्लेटफॉर्म, इन सबसे बचते बचाते जाना पड़ेगा बिल्कुल एंड पे। और यहाँ पे अपनी गाड़ी को जंप करा के यहाँ पर लैंड करना पड़ेगा। जो भी लैंड करेगा इस ट्रॉफी के पास उसको ये टेन बिलियन डॉलर्स मिल सकते हैं। यहाँ पर है दो दो बिलियन डॉलर्स के चार डायमंड और बहुत सारा गोल्ड। पर याद रखना, इस चैलेंज को करने के बाद तुम्हें मेरा मेन काम करना पड़ेगा, तभी तुम्हें पैसे मिलेंगे। चलो शुरू करते हैं।
सबसे पहले मैं चाहूँगा मैं जल्दी से जाके इस चैलेंज को कंप्लीट करके फिर तुम्हारा अगला वाला काम कंप्लीट करके दस बिलियन डॉलर्स कमा लूँगा।
हाँ हाँ तू तो करता रहेगा और मैं तो साइड में बैठा रहूँगा।
हाँ काले लड़के बैठा रही हो, मैं ये कंप्लीट करूँगा
तो गाइस अभी आप देख सकते हो ये टकला गंजा निकल चुका है इस चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए। देखते हैं क्या ये चैलेंज कंप्लीट कर पाएगा या फिर ये कहीं पे जाके गिरने वाला और इसकी गाड़ी की हालत तो ऑलरेडी खराब यहाँ पे हो चुकी है।
मैं ये चैलेंज कैसे भी करके जीत के रहूँगा। मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी गाड़ी चलाता हूँ। तुम देखते रहो, सारे पंखों को मैंने क्रॉस कर लिया बिना भिड़े। अब देखो, इन मूविंग प्लेटफॉर्म के बीच में से मैं निकलने वाला हूँ। हट जाओ हट जाओ सबके सब सामने से, और मैं यहाँ से निकल गया। अरे ये क्या है?
और मुझे लगता है ये डिस्क्वालीफाई हो जाएगा और डिस्क्वालीफाई नहीं हुआ।
तुमको क्या लगा मैं डिस्क्वालीफाई होऊँगा? मैं तो ये रेस जीत के रहूँगा। हट जाओ, मुझे मेरे दस बिलियन चाहिए। आ रहा हूँ मैं।
और ये क्या, ये तो बहुत ही आगे चला गया और ये सीधा पानी में।
ये क्या हो गया?
तो भिड़ू, वो टकला तो हो चुका है फेल। अब बारी तुम्हारी, अगर तुमने इस चैलेंज को कंप्लीट किया, तुम ट्राई कर सकते हो जीतने का दस बिलियन डॉलर्स। और अगर तुम उस टकले से पहले कहीं पे गिर जाते हो तो वो काम उस टकले को मिलेगा और मैं तुम्हें गोली मार दूँगा।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तो काइजर कैसे भी करके मुझे ये चैलेंज जीतना पड़ेगा। तो फटाफट से अभी हम गाड़ी में बैठ चुके हैं। चलो यहाँ से निकलते हैं, सारे के सारे पंखों से बचते बचाते जाना पड़ेगा। और यहाँ पर मैं बैठ गया। अरे मुझे बचाओ, बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा है। बिल्कुल आराम आराम से अपनी गाड़ी को चलाने वाले ताकि हम कहीं पे मर मुरा ना जाए। अरे मुझे बचाओ, मेरी गाड़ी उल्ट हो गई, मेरी गाड़ी। बच गया बच गया बच गया। बस आराम आराम से चलना है, कैसे भी करके ये चैलेंज कंप्लीट करना है। उसके बाद वो डॉन हमें खतरनाक सा काम देने वाला है। अगर उस काम को मैंने कर दिया तो मैं जीत सकता हूँ दस बिलियन डॉलर्स और मैं कैसे भी करके उन पैसों को जीत करूँगा। आप सोचो मुझे दस बिलियन डॉलर्स मिल जाए तो मैं क्या क्या नहीं कर सकता। तो फटाफट से चलते हैं। अभी आप देखते हो सामने फुल स्पीड में जाने वाले हैं। मैं यहाँ पे स्पीड बिल्कुल धीरे करने वाला हूँ क्योंकि मुझे पता है मैं बहुत ही ज़्यादा तेज जाने वाला हूँ। और यहाँ पर मैंने अपनी गाड़ी को कुदा लिया है और ये तो मैं बिल्कुल परफेक्ट जा रहा हूँ। जाओ जाओ जाओ। और ये खतरनाक सी लैंडिंग। और गाइस आप देख सकते हो क्या ही खतरनाक मैंने लैंडिंग करी है और यहाँ पर मुझे ये ट्रॉफी मिल चुकी है।
अरे भिड़ू, बहुत बढ़िया, तूने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया। इसका मतलब मेरा जो काम है वो तू करेगा और तू जीत सकता है दस बिलियन डॉलर्स।
और मेरा क्या? मैं क्या करूँगा?
भिड़ू, मैंने पहले ही बोला था, जो भी ये चैलेंज हारेगा उसको अपन ठोक देगा। चल भिड़ू, बाय बाय।
अरे ये क्या, इसने तो उसको सही में मार दिया।
चल भिड़ू, अब तू तैयार हो जा, मैं तुझे पूरा काम समझाता हूँ।
चलो गाइस आखिरकार हमें वो काम पता चलने वाला है। मैं भी देखूँ तो जरी ऐसा कौन सा काम है जिसको करने से हमें 10 बिलियन डॉलर्स मिल सकते हैं। बताओ अंकल।
तो भिड़ू, ये काम बहुत खतरनाक होने वाला है, इसलिए मैं तुझे 10 बिलियन देने वाला हूँ। तो भिड़ू, तुझे लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट को किडनैप करना है। अगर तूने लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट को किडनैप करके मेरे पास ला दिया तो मैं तुझे 10 बिलियन डॉलर्स दूँगा।
क्या लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट को किडनैप करना पड़ेगा?
हाँ भिड़ू, लॉस सेंटोस के प्रेसिडेंट को। पर याद रखना, अगर कर लिया तो 10 बिलियन डॉलर्स।
हाँ बात तो सही है। अगर गाइस मैंने लॉस सैंटोस के प्रेसिडेंट को किडनैप कर लिया तो मुझे 10 बिलियन डॉलर्स मिलने वाले हैं। और गाइस ये मौका मुझे अगली बार कभी नहीं मिलने वाला, तो मैं ये चैलेंज एक्सेप्ट करूंगा और मैं लॉस सैंटोस के प्रेसिडेंट को किडनैप जरूर करूंगा।
तो बड़ो जल्दी जल्दी तैयार हो जाओ, प्रेसिडेंट की मीटिंग होने वाली है। तुम्हें वहां पर जाके उस प्रेसिडेंट को मेरे पास लाना है।
तुम टेंशन मत लो, मैं उस प्रेसिडेंट को तुम्हारे पास ला दूंगा। तो गाइस हमें अपना काम पता चल चुका है, हमें लॉस सैंटोस के प्रेसिडेंट को किडनैप करके इसके पास लाना है, उसके बदले मुझे 10 बिलियन डॉलर्स मिलने वाले हैं। तो वैसे तो बहुत ही ज्यादा इजी काम है, सिर्फ किडनैप ही तो करना है, पर वो प्रेसिडेंट है तो उसकी सिक्योरिटी बहुत खतरनाक होती है और वो खुद भी बहुत खतरनाक होता है। तो गाइस फटाफट से चलते, प्रेसिडेंट की मीटिंग थोड़ी देर में स्टार्ट होने वाली है, हमें वहां से उसको किडनैप करना पड़ेगा। फिर सोचो एक बार हमें 10 मिलियन मिल जाए तो हम क्या क्या कर पाएंगे उन 10 मिलियन से। मैं एक नई गाड़ी खरीद सकता हूं, मैं एक नया प्लेन, हेलीकॉप्टर, एक यॉट, एक मैंशन, अरे मैं तो आधा लॉस सैंटोस खरीद सकता हूं, मैं कुछ भी खरीद सकता हूं। चलो गाइस फटाफट चलते हैं प्रेसिडेंट के पास। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैं आ चुका हूं प्रेसिडेंट की मीटिंग में। सामने वो प्रेसिडेंट की मीटिंग चल रही है जिसको मुझे किडनैप करना है, और आप देख सकते हो सामने वो प्रेसिडेंट है और यहाँ पर कितनी सारी सिक्योरिटी है, हर जगह पुलिस सिक्योरिटी, बहुत सारे लोग खड़े हैं और यहाँ पे तो मिलिट्री वाले लोग भी खड़े हैं और छत पर भी मुझे बहुत ही सिक्योरिटी दिख रही है। तो गाइस मैं डायरेक्ट जाके उसको किडनैप तो कर नहीं सकता, मुझे बिल्कुल ढंग से प्लान करके जाना पड़ेगा, इसलिए मैं इस बिल्डिंग के पीछे जाने वाला हूं। तो फटाफट से चलते। तो गाइस अभी मैं इस बिल्डिंग के यहाँ पे चढ़ने वाला हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पर ये मिलिट्री वाला खड़ा है जिसको मैं यहाँ पे मारने वाला हूँ। ये ले, तो एक को तो हमने मार दिया और वहां पर मुझे एक और दिखाई दे रहा है। ये क्या, इसने तो मुझे देख लिया। तो गाइस इन सभी के सभी लोगों ने मुझे देख लिया यहाँ पर। मैंने सोचा था यार धीरे धीरे चुपचाप से जाऊंगा, पर यहाँ पर सबको पता चल चुका है कि मैं यहाँ पे घुस चुका हूँ, तो मुझे इन सबको ऐसे ही मारना पड़ेगा। ये लो, किसी को नहीं छोड़ूंगा। चलो फटाफट से इन सबको मारते हैं, इनकी सारी की सारी सिक्योरिटी को मारने वाला हूँ। ये लो, निकलो यहाँ से। सारे के सारे पुलिस वालों को भी मुझे मारना पड़ेगा। और ये हेलीकॉप्टर हेलीकॉप्टर कहां से गिर रहे हैं? अबे निकलो यहाँ से पुलिस वालों, तू भी निकल। तो ये सारे के सारे मिलिट्री वाले पुलिस वाले मुझे यहाँ पे मारने लग गए और मुझे उस प्रेसिडेंट को किडनैप करना है। जल्दी जल्दी इसको मारते हैं, इधर भी इन लोगों को मारते हैं और इनको वहां पे थोड़े ग्रेनेड्स भी फेंक दे ताकि ये मेरी तरफ आ नहीं पाए। चलो कैसे फटाफट चलते हैं और आप देखते हो पुलिस के हेलीकॉप्टर्स आना चालू हो चुका है। मर जा मर जा मर जा मर जा मर जा, इसको मार देते हैं। तो गाइस यहाँ पर अभी भी बहुत सारी पुलिस पड़ी और इन सबको मैं मारने वाला हूं अपनी इस खतरनाक से मिनी गन से। ये लो, निकलो यहाँ से। बस मुझे यार उस प्रेसिडेंट को नहीं मारना, क्योंकि अगर प्रेसिडेंट को मार दिया तो वो गुंडा मुझे नहीं छोड़ेगा, क्योंकि उसने बोला था कि किडनैप करके लाना है, ना कि मारना है। अबे तू क्या मारना, निकल यहाँ से। और कौन बचा है बताओ जल्दी से, सबको मार दूँगा, सबको भून दूँगा मैं। आज तो मैं किसी पुलिस वाले को नहीं छोड़ने वाला, किसी मिलिट्री वाले को नहीं छोड़ने वाला, सबको भून दूँगा। ये यहाँ पर प्रेसिडेंट की कार है जो कि मैंने पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय कर दी है। एक सेकंड, इनमें से एक गाड़ी मुझे भी चाहिए ताकि मैं उस प्रेसिडेंट को इन गाड़ियों में बिठा सकूँ। ये लो, सबके सब बढ़ जाओ, तू भी निकल यहाँ से। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ ये पुलिस की खतरनाक सी वैन लेने की, ये बहुत ही ज्यादा सिक्योरिटी से भरी हुई है और ये बुलेट प्रूफ भी है, तो मैं इसको आराम से यार प्रेसिडेंट को किडनैप कर पाऊंगा। चलो गाइस फटाफट से चलते हैं, जितने लोग बीच में आएंगे उन सबको मारने वाले हैं और फटाफट से उस प्रेसिडेंट को किडनैप करते हैं। और प्रेसिडेंट सर क्या हाल है आपका?
अरे अरे ये तुम क्या कर रहे हो, ये तुम क्या कर रहे हो? मेरे सारे लोगों को मार दिया, ये तुमने क्या कर दिया?
आप चुपचाप से मेरे साथ चल लो, वरना मुझे आपको भी मारना पड़ेगा। सीधा भेजे में गोली जाएगी और आप इन सब लोगों की तरह मर जाओगे। चलो प्रेसिडेंट सर चुपचाप मेरे पीछे आते रहो, कोई भी होशियारी मत करना।
मैं कुछ नहीं करूंगा, मुझे मत मारना।
चलो चलो फटाफट से गाड़ी के अंदर बैठो, वरना गोली मार दूंगा। तो गाइस आप देख सकते हो अभी ये प्रेसिडेंट हमारे साथ बैठ चुका है, इसको लेके यहाँ से निकलते हैं।
बच्चे तुम ये क्या कर रहे हो, मुझे क्यों किडनैप कर रहे हो?
अरे प्रेसिडेंट सर रुको रुको, सब बताऊंगा। तो गाइस सर आखिरकार मैंने प्रेसिडेंट को किडनैप कर लिया है। अब जाके मैं उस गुंडे को इनको दूंगा और मुझे मिलने वाले दस बिलियन डॉलर।
क्या बच्चे तुम ये सब दस बिलियन डॉलर्स के लिए कर रहे हो? गाड़ी रोको, मैं तुम्हें और पैसे दूंगा।
अरे अरे मुझे पागल मत बनाओ, आप मुझे पैसों को लालच देना चाहते हो ताकि मैं आपको छोड़ दूं।
नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें पैसों को लालच नहीं दे रहा हूँ, रोको गाड़ी को।
अच्छा ठीक है ठीक है, रोक देता हूँ। बताओ क्या हो गया, जल्दी जल्दी बताओ वरना मुझे गुस्सा आया ना तो गोली मार दूंगा।
रुक जाओ बच्चे, मेरी बात सुनो। बच्चे मैं तुम्हें दस बिलियन से भी ज्यादा अमीर कर सकता हूँ।
क्या? वो कैसे?
बच्चे मैं लॉस सैंटोस का प्रेसिडेंट बनने से पहले काला जादू सीखता था। मैंने पूरे के पूरे चालीस साल काला जादू सीख के पूरी की पूरी लॉस सैंटोस गवर्नमेंट को पागल बनाया है। उसके बाद मैं प्रेसिडेंट बना हूं। मैं तुम्हें ऐसी शक्तियां दे सकता हूं, तुम्हें दस बिलियन क्या सौ बिलियन भी कम लगेंगे।
क्या? ऐसा तो क्या करने वाले हो तुम?
मैं तुम्हें ऐसी शक्तियां दूंगा, तुम किसी भी चीज को टच करोगे तो वो डायमंड की बन जाएगी।
क्या? किसी भी चीज को टच करूंगा वो डायमंड की बन जाएगी?
हाँ बच्चे, किसी भी चीज को टच करो वो बन जाएगी डायमंड की। क्या तुम्हें ऐसी शक्तियां चाहिए?
हाँ हाँ, मुझे ऐसी शक्तियां चाहिए।
पर बच्चे तुम्हें प्रॉमिस करना पड़ेगा, जिसने तुम्हें मुझे मारने के लिए भेजा है तुम उसको जाके मारोगे और मुझे छोड़ दोगे।
मैं प्रॉमिस करता हूँ, अगर तुम मुझे किसी भी चीज को डायमंड करने की शक्तियां दोगे तो मैं उस गुंडे को मारूंगा और तुमको छोड़ भी दूंगा।
ओके बच्चे, फिर तैयार हो जाओ।
हाँ मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ।
तुम्हें ये मंत्र मेरे साथ बोलना पड़ेगा। ओम ब्रीम गोल्ड क्रीम।
ओम ब्रीम गोल्ड क्रीम।
मुझे मिल जाए शक्ति,
मुझे मिल जाए शक्ति।
Diamond diamond diamond.
Diamond diamond diamond.
बोलो डायमंड बाबा की जय।
डायमंड बाबा की जय।
डायमंड बाबा डायमंड बाबा डायमंड बाबा।
डायमंड बाबा डायमंड बाबा डायमंड बाबा।
डायमंड बाबा की जय।
डायमंड बाबा की जय।
बच्चे, क्या तुम तैयार हो वो शक्तियाँ पाने के लिए?
मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, मेरे साथ क्या हो रहा है?
मेरे बच्चे, तुम्हें तुम्हारी शक्तियाँ मिल चुकी हैं।
क्या सही में? अब क्या क्या करूँ क्या करूँ? मैं किसी भी चीज़ को टच करूँगा तो वो डायमंड की बन जाएगी। किसको टच करूँगा? आपको टच करूँ क्या?
अरे बच्चे, मुझे डायमंड का नहीं बनना, गाड़ी को टच करो।
अच्छा ठीक है, इस गाड़ी को फटाफट से टच करते हैं, देखते हैं क्या ये डायमंड की बनेगी। थ्री टू वन। तो गाइस अभी आप देख सकते हो इस गाड़ी का पूरा का पूरा कलर चेंज हो चुका है और ये गाड़ी तो डायमंड की बन चुकी है। अरे थैंक यू प्रेसिडेंट सर, आप तो बहुत ही खतरनाक निकले। तो गाइस अभी आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर एक पुलिस की वैन को पूरा का पूरा डायमंड में कन्वर्ट कर दिया है। ये तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। क्या आपने कभी देखी है एक पुलिस वैन, वो भी डायमंड की? मैंने तो कभी नहीं देखी। तो काइजर एंड प्रेसिडेंट सर ने तो मुझे बहुत ही खतरनाक शक्तियाँ दे दी है। अब तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ, पर उन्होंने मुझे बोला था जाके उस गुंडे को मारने के लिए जिसने बोला था उनको मारने के लिए। तो सबसे पहले मैं जाने वाला हूँ उसके पास, उसको मारूँगा। उससे पहले मुझे एक और बार कलर चेंज करना है। तो यहाँ पर मैं दूसरी गाड़ी लेने वाला हूँ और इसका भी कलर चेंज करूँगा। इसको फटाफट से टच करते हैं। थ्री टू वन। और गाइस आप देख सकते हो ये वाली गाड़ी भी पूरी की पूरी डायमंड में कन्वर्ट हो चुकी है। एक और पुलिस की कार मैंने यहाँ पर डायमंड में कन्वर्ट कर दी, बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रही है। चलो फटाफट से उस गुंडे के पास चलते हैं और उसकी हालत में खराब करने वाला हूँ। तो गाइस अभी हम उस गुंडे के घर में घुसने वाले, वो भी बिल्कुल स्टाइलिश एंट्री करने वाले। तो गाइस अभी हम एंट्री करने वाले हैं इसके घर के अंदर। पुलिस की वर्दी शेर कदम आ गया Varun the FRANKLIN gamer police वाला।
अरे बड़ू, तू तो बहुत ही जल्दी आ गया। प्रेसिडेंट कहाँ पर है?
प्रेसिडेंट अभी बताता हूँ। तो गाइस इसको हमको बताना है कि प्रेसिडेंट कहाँ पर है। कौन सा वाला प्रेसिडेंट बताऊँ? लगता है ये वाला सही रहेगा। ये ये रहा प्रेसिडेंट, निकल यहाँ से, तू भी निकल, तू भी निकल, निकल यहाँ से। और ये आखिरी भी गया। तो गाइस हमने ये सारे के सारे गुंडों को यहाँ पर मार दिया है। आप देख सकते हो उसके बिल्कुल सर के बीचों बीच हमने गोली मारी है। एक आंख पे भी गोली मारते, इधर भी एक, इधर इधर इधर, पूरे पेट पे गोली मारेंगे, इसके हाथ पे गोली मारेंगे। इसने हमें बहुत ही परेशान किया था, हमारे घर से हम ही को किडनैप किया था। तो फिर ये ले, आ,
मेरे ऊपर आग लग गई, मेरे ऊपर आग लग गई, बचा मेरे को। अरे मैं उसके ऊपर आग लगा था, मेरे ऊपर ही आग लग गई। अरे जल्दी से यहाँ से निकलना चाहिए, ये आग तो फैल रही है, जल्दी जल्दी निकलो, मेरी गाड़ी में आग नहीं लग जाए। और गाइस अभी हम यहाँ से निकल चुके हैं। उस गुंडे के पूरे के पूरे घर में हमने आग लगा दी, उसके ऊपर आग लगा दी। और जो कि उस प्रेसिडेंट ने बोला था गुंडे को मारना है, हमने वो तो कर दिया। अब बारी अब बारी पूरी की पूरी दुनिया खरीदने की। तो गाइस आपको तो पता ही है हमारे पास आ चुकी है खतरनाक पावर। तो अब मैं बहुत सारी चीजें खरीदने वाला हूं जो कि होने वाली है डायमंड की। मतलब यार नॉर्मल चीजें खरीदूंगा, उन सबको टच कर करके डायमंड का बनाने वाला हूं। बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है। चलो फटाफट चलते हैं, सारी की सारी चीजें कन्वर्ट करते हैं डायमंड में। तो गाइस अभी मैंने वो सारी की सारी चीजें खरीद ली है जो कि मुझे चाहिए और मैं उन सबको डायमंड का कन्वर्ट करने वाला हूं। सबसे पहले हमारे पास है दो दो प्राइवेट जेट, ये एक वो दो, ये दोनों प्राइवेट जेट हमारे पास आ चुके हैं। हमारे पास आ चुकी दो दो बाइक्स और दो दो लैम्बोर्गिनी। आप देख सकते हैं बिल्कुल ब्लैक कलर की लैम्बोर्गिनी है, ये मुझे बहुत ही सस्ते में मिल गई थी, मैंने इनको खरीद लिया है और अब मैं इनको टच करके डायमंड का बनाने वाला हूं। और हमारे पास ये ब्लू कलर का हेलीकॉप्टर और ये ग्रे कलर का हेलीकॉप्टर और हमारे पास दो दो बोट्स भी हैं, इनको भी टच करके हम बनाने वाले हैं डायमंड का। तो मैं ये सारी चीजों को टच करके डायमंड का बनाने वाला हूं। तो फटाफट सबको टच करते हैं। सबसे पहले ये वाली बोट, दूसरी बोट, मैं एक बार में सारी की सारी चीजें टच करने वाला हूं। फिर ये एक बार में सबका सब डायमंड में कन्वर्ट होने वाला है। सारी बाइक्स को टच कर देते हैं, लैम्बोर्गिनी, लैम्बोर्गिनी, ये प्लेन और ये हमारा आखिरी प्लेन। और इसके बाद सारी चीजें होने वाली है डायमंड में। 3 2 1। और गाइस अभी आप देख सकते हो सारी की सारी चीजें हमारी कन्वर्ट हो चुकी है डायमंड में। हमारा प्लेन यहाँ पर कन्वर्ट हो चुका है, ये वाला प्लेन भी हो चुका है, हमारी दोनों लैम्बोर्गिनी भी क्या ही चमक रही है बिल्कुल डायमंड वाली, और हमारी दोनों बाइक भी पूरी डायमंड की हो चुकी है। और हमारे बढ़िया बढ़िया प्राइवेट हेलीकॉप्टर आप देख सकते हो पूरे डायमंड के चमकते हुए, और ये हमारी बोट्स भी पूरी की पूरी डायमंड में कन्वर्ट हो चुकी है। डायमंड में कन्वर्ट होने के बाद ये सारी की सारी चीजें बहुत ही ज्यादा चमक जाती है। आप देख सकते हो यार हमारा प्लेन चमक चुका है, गाड़ी तो कुछ अलग ही चमक रही है। तो गाइस आप फटाफट से comment करके बताओ आपको सबसे अच्छी डायमंड वाली चीज कौन सी लगी, ये लैम्बोर्गिनी, प्लेन, बाइक, हेलीकॉप्टर या फिर बोट। मुझे तो यार सबसे अच्छी लैम्बोर्गिनी और प्लेन लगे। आपको क्या क्या लगा फटाफट से बता देना। और भी हम क्या क्या चीजें डायमंड में कन्वर्ट करें वो भी फटाफट से comment करके बता दो। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको इस वीडियो को लाइक कर देना, चाहे वो सब्सक्राइब कर देना, पता नहीं वीडियो फटाफट से comment करके बता देना। और गाइस Instagram और discord डिस्क्रिप्शन में वापस आके चैनल फॉलो कर लो। और गाइस हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।